Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है Inorganic Pharmaceutical Chemistry के अंतर्गत kaolin, और इस वीडियो में हम लोग kaolin का एक general introduction, method of preparation, properties और यूजेस इत्यादि को आसान तरीके से देखेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ब्रिटिश फार्माकोपिया के हिसाब से दो क्लासिफिकेशन दिए गए हैं kaolin के, एक तो light kaolin, दूसरा heavy kaolin. Heavy kaolin क्या होता है? नेचुरल हाइड्रेटेड एल्यूमिनियम सिलिकेट्स होते हैं, जिसमें कुछ वेरिएबल अमाउंट्स में अलग अलग अदर, अदर सिलिकेट्स भी हो सकते हैं और कुछ other impurities like calcium, magnesium, free oxide, ETC, इन सबको प्यूरिफाइड कर लिया जाता है और जो पाउडर प्राप्त होता है उसे हम क्या कहते हैं, heavy kaolin. और इस हाइड्रेटेड एल्यूमिनियम सिलिकेट को के जितनी भी इम्प्योरिटीज़ हैं उन सबको अगर इलिस्ट्रेशन के द्वारा हटाया जाए, इलिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है उसमें हम लोग क्या करते हैं, on the basis of shape, size या डेंसिटी इत्यादि के कोई भी जो इम्प्योरिटीज़ हैं उनको सेडिमेंटेशन करते हुए, यानी उसका एक सोल्यूशन तैयार कीजिए और उसको सेडिमेंटेट होने दीजिए, यानी कि नीचे की तरफ सारे पार्टिकल्स बैठ रहे हैं और जहाँ पर पार्टिकल बैठ रहे हैं उसके अपोजिट साइड से जितने भी और इम्प्योरिटीज़ हैं उनको हटाइए। That process is known as illustration. इसके लिए खास तरीके का इंस्ट्रूमेंट्स जो है वो यूज़ किया जाता है। इसके बाद उसको सुखा लेंगे और जो पाउडर अब मिलेगा उसे हम क्या कहेंगे, light kaolin. तो इन दोनों में बहुत खास अंतर नहीं है, थोड़ा सा ही अंतर है, थोड़ी बहुत फिजिकल Properties में अंतर है या फिजिकल स्टेट में अंतर है और कोई बहुत अंतर नहीं है। नेक्स्ट, अगर मॉलिक्यूलर फार्मूला की बात करें तो दोनों ही हाइड्रेटेड फॉर्म है एल्यूमिनियम सिलिकेट के, इसीलिए इसका फॉर्मूला क्या है, A L two O three two S I O two dot two S two O. जब हम लोग बेंटोनाइट देख रहे थे तो वहाँ पे अंतर क्या था कि यहाँ पर फोर एस आई ओ टू था, यहाँ पे कितना है, टू एस आई ओ टू है। नाउ इसकी जो कैटेगरी है ये भी कैथार्टिक के अंतर्गत नहीं आता है, सिलेबस में बी फॉर्म के कैथार्टिक में लिखा हुआ है, लेकिन वहाँ पे थोड़ी सी गलती हुई है। ये एब्जॉर्बेंट, एंटीडायरियल या फार्मास्यूटिकल एड के तरीके से प्रयोग किया जाता है। It is also gastrointestinal agent but it is used as antidiarrhoeal या फिर एब्जॉर्बेंट के तरीके से हम इसका प्रयोग करते हैं, कैथार्टिक के तरीके से इसका प्रयोग हम लोग नहीं करते हैं generally. Now method of preparation की बात करते हैं तो थोड़ा सा ये अंतर है बीपी के अनुसार, उसी की हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे light kaolin की, जो हमारा हाइड्रेटेड एल्यूमिनियम सिलिकेट है, जिसे हम लोग चाइना क्ले भी कहते हैं, चाइना की मिट्टी, these are मिट्टी ना, चाइना मिट्टी बोलते हैं इसको। इसको क्या करना है, फाइनली पाउडर करना है, हाइड्रेटेड फॉर्म को या नेटिव फॉर्म को लेकर के उसको क्या करना है, पूरी तरीके से पाउडर कर लेना है। पाउडर करने के बाद जितने भी अलग पार्टिकल्स हैं इसके अंदर उनको इलेक्ट्रिकली सेडिमेंटेशन के अंतर्गत डाल देते हैं और सारे पार्टिकल्स बैठना शुरू हो जाते हैं। इसके बाद जितने भी ग्रिटी पार्टिकल्स हैं, ग्रिटी पार्टिकल्स के कहने का मतलब जो किरकिरापन है, जो कि हमारी स्मूथनेस को ख़राब कर रहे होंगे, उन सभी पार्टिकल्स को साथ ही साथ अदर इम्प्योरिटीज़ को इलिस्ट्रेशन जैसा भी मैंने पहले आपको बताया उस प्रोसेस के द्वारा उसको प्यूरिफाई किया जाता है। नाउ इसको ड्राई करते हैं, सुखाते हैं और जो हमें फाइनली जो ड्राइड पाउडर प्राप्त होता है उसी को हम क्या कहते हैं, light kaolin. जो हमारी heavy kaolin है उसमें हमको क्या करना है, जो भी हमारा नेचुरल क्ले है, नेचुरल चाइना क्ले है, उसको लेना है, एच सी एल के साथ उसकी ट्रीटमेंट करनी है ताकि उसमें जितनी भी इम्प्योरिटीज़ हैं, calcium, magnesium, carbonate, ferric oxide, क्योंकि मिट्टी है तो ये सारी चीज़ें होंगी, वो सारी की सारी जो है वो एच सी एल के साथ निकल जाए।
या कई बार एच सी एल से सेट करने के बाद हम कुछ बेस के साथ भी करते हैं, जैसे एन ओ एच के साथ हमने किया तो जो बेस सॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ हैं वो बेस के साथ निकल जाएंगी, एसिड सॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ एसिड के साथ निकल जाएंगी। इसके बाद इसको फिल्टर करिए, सिंपल वॉश करिए। वॉश करने के बाद इसको ड्राई करिए और ड्राई करने के बाद आपको हाइड्रेटेड एल्यूमिनियम सिलिकेट्स प्राप्त होगा, जिसे ही हम क्या कहते हैं, heavy kaolin. इसमें किसी प्रकार का इलेक्ट्रिकल सेडिमेंटेशन या इलस्ट्रेशन हम नहीं करते हैं। अगर हम ये करेंगे तो हमें मिलेगी light kaolin, अगर हम नहीं करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगी, heavy kaolin, क्योंकि इसमें कई प्रकार के और भी सिलिकेट्स जो है वो हो सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी Properties की, तो जो light kaolin है वो जनरली वाइट कलर का होता है, जबकि heavy kaolin जो है हमारी वाइट या ग्रेइश या ऑफ वाइट कलर की प्राप्त होती है। दोनों ही प्रकार की kaolin में जो है वो ऑर्डरलेस होते हैं और कोई टेस्ट भी नहीं होता। इसके साथ ही साथ इन सभी में जो लाइट वाली kaolin है उसमें किसी वो फाइन पाउडर्स हैं, दोनों ही फाइन पाउडर्स हैं, लेकिन कोई तरीके की ग्रेटरनेस नहीं होती light kaolin में, यानी कोई भी किरकिरापन नहीं होता, बिल्कुल फाइन पाउडर्स होते हैं। इसी तरीके से फाइन सॉफ्ट पाउडर्स भी हैवी वाले भी होते हैं, बट उसमें कुछ ग्रेटरी पार्टिकल्स हो सकते हैं, बट light kaolin में कोई ग्रेटनेस नहीं होती है। नेचर की बात करें तो जब इसे आप टच, टच करते हैं तो ये ऑयली फीलिंग देता है या ग्रीसी फीलिंग देता है। जैसे बहुत फाइन पार्टिकल होंगे किसी चीज़ के, बहुत फाइन पाउडर होगा कोई, तो जब आप उसको हाथ में लेंगे तो लुब्रिकेशन जैसा आपको लगेगा, वैसा ही फीलिंग जो है हमारी kaolin जो है हमें देती है। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो ये वाटर में, मिनरल एसिड्स में, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में, इन सभी में इनसॉल्युबल होती है, यानी ना पानी में घुलेगी आपकी, ना ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स लाइक अल्कोहल या इथेनॉल या इन सब में भी नहीं घूमेगी, सॉरी एसीटोन इन सब में भी नहीं घुलेगी, और साथ ही साथ organic solvents, sorry mineral acids like H C L या ये जो इस तरीके के एसिड्स हैं इसमें भी जो है वो नहीं घुलेगी। ठीक, तो जो kaolin है, लेकिन अगर इसको हम लोग जो है बॉइलिंग वाटर के अंदर डालें काफ़ी देर समय के लिए तो ये डिकम्पोज हो सकती है, टूट सकती है, और साथ ही साथ जो है अगर कंसनट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ भी लंबे समय का ट्रीटमेंट करें तब भी डिकम्पोज होती है, नहीं तो ये डिजॉल्व नहीं होती। ठीक है, तो ये या सॉल्युबल जो है वो नहीं होती, इसकी इनसॉल्युबल है इन सभी सॉल्वेंट्स में। तो इसलिए जो है ये एक एब्जॉर्बेंट के तरीके से काम कर सकती है, बिकॉज ये अगर इनसॉल्युबल है तो ये लेकिन वाटर इत्यादि को एब्जॉर्ब करने की Properties के अंदर बहुत अच्छी है। इसीलिए जो इसके यूजेस हैं light kaolin और heavy kaolin के, ये सारे के सारे रिहाइड्रेशन थेरेपी में यूज़ किए जाते हैं फॉर इन द डायरिया. ये पानी को रोक करके रखेंगे आपके जो स्टमक है, ऐसी कंडीशन जहाँ पर क्या नाम है डिहाइड्रेशन हो सकता है, ढेर सारा वाटर आपके शरीर से जो फ्लूइड है, बॉडी फ्लूइड्स हैं वो कम हो रहे हैं, तो ऐसे कंडीशन को ट्रीटमेंट करने के लिए जैसे डायरिया की कंडीशन है, डिसेंट्री की कंडीशन है, कोलाइटिस हो गया या फिर आ, क्या नाम है कॉलरा हो गया, इन सभी में बहुत सारा पानी जो है, बहुत सारा फ्लूइड जो है वो शरीर से बाहर जा रहा होता है, तो फ्लूइड को बचा करके रखने के लिए जो है इसका light kaolin या heavy kaolin का प्रयोग हम लोग करते हैं। Kaolin को जो है एक तरीके से और देखा जाए तो फूड या एल्कोलाइडर पॉइजनिंग जो होती है, कोई फ्रूट के पॉइजनिंग हो रही है या एल्कोलाइड्स वगैरह की पॉइजनिंग शरीर के अंदर गलती से चली गई है, तो उस कंडीशन में भी एक एब्जॉर्बेंट के तरीके से काम करता है। इन पॉइजन्स को वो सोख लेता है और फिर शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है। ये इसके अलावा कुछ जो कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स आते हैं उसमें डस्टिंग पाउडर के रूप में, क्रीम बनाने के रूप में भी जो है kaolin का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि कैलामाइन का प्रयोग करते हैं, वैसे ही थोड़ा बहुत kaolin का एज अ टॉपिकल एजेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है। टॉपिकल एजेंट मतलब जो कि शरीर के ऊपर, स्किन के ऊपर लगाए जा सकें। नेक्स्ट, इसके अलावा ये पॉलिटिक्स वगैरह बनाने के काम आता है, जो कि एक कह सकते हैं क्रीमी टेक्सचर की एक प्रिपरेशन होती है जो कि रिड्यूस करती है इन्फ्लामेशन को और जो उससे रिलेटेड पेन है उसको भी दूर करने के लिए काम में आता है। उसमें कुछ मेडिसिनल Properties वाली चीज़ें मिलानी है आपको और पॉलिटिक्स बनाने के काम आता है। इसके साथ ही साथ ये फिल्टरिंग एड के तरीके से भी यूज होता है बहुत सारे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स को या प्रिपरेशंस को, सॉल्यूशंस को फिल्टर करने के लिए, ताकि हमें क्लियर लिक्विड प्राप्त हो, तो फिल्टर एड के तरीके से प्रयोग करते हैं। आपने देखा होगा, अगर आपने लैब की ह्यूजोटिक्स की तो आप देखते हैं कि पाउडर के फॉर्म में अगर फिल्टर पेपर के ऊपर पाउडर लगा करके कोई पाउडरी चीज़ जैसे लग करके, जैसे टैल्क रख सकते हैं, kaolin रख सकते हैं, ये क्योंकि केमिकली इनर्ट भी है, तो जब इनके ऊपर से जब आप कोई सोल्यूशन डालेंगे तो ये अच्छे तरीके से फिल्टर होने में उसकी मदद करेंगे, इसीलिए फिल्टरिंग एड के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। हम ये कह सकते हैं कि these are gastrointestinal agent जो कि एब्जॉर्बेंट और एंटी डायरियल एजेंट के रूप में रूप में यूज़ होते हैं, जो कि बीपी में भी ब्रिटिश फार्माकोपिया में बहुत ही क्लियरली मेंशन है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक kaolin, जहाँ पे हमने kaolin का प्रिपरेशन, उसकी Properties, यूजेस इत्यादि को देखा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर कीजिए। इसका जो PDF है उसका लिंक आपको हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, हम आंसर करने की कोशिश करेंगे। हम ये नहीं कहते हमें सब आता है, लेकिन हम कोशिश करेंगे, हो सकता है आपके क्वेश्चन को हम लोग आंसर कर पाएँ। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।